हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टो फिट्ट्यूबर हिंदी, ये है फुल बॉडी वर्काउट मेन और वेमेन दोनों के लिए तीस सेकेंड्स के लिए एक एकसराइज और फिर दस सेकेंड का रेस्ट अभी लेकिन सिर्फ वीडियो नहीं देखने ही, चलो साथ में वर्काउट करते हैं सबसे पहले एक मिनट का वाम अप करेंगे, क्योंकि जब तक बॉडी खुलेगी नहीं, प्रॉपर ब्लड फ्लो होना स्टार्ट नहीं होगा तब तक वर्काउट का प्रॉपर रिजल्ट नहीं मिलेगा, इसलिए वाम अप बहुत जरूरी है बस पंदरा सेकेंड और सिंपल एक्सरसाइजेज हैं, बस करते रहना है, ठकना मना है सिर्फ तीस सेकेंड जितना हो सके अपना बेस्ट करो, पूरा मसल माइंड कनेक्शन बनाते हुए अल्मोस्ट डन ओके 10 सेकेंड का रेस्ट लेते हैं, डीब ब्रीथ कर लो थोड़ा फिर शुरू करते हैं पुश अप्स चलो अगर आपसे एक भी पुश अप नहीं लग पाता तो कोई बात नहीं, स्क्रीन पर बिगनर पुश अपस आ रहे हैं वो कर लो बॉड़ी सीधी, हिप्स थोड़े उपर, चेस्ट में टेंशन मेंटेन करते हुए कितने भी बेट्स उठालो, पुश अप से बेटर शायद ही कोई एक्सरसाइज हो कोई भी अथलीट हो, उनके वर्काउट रिजाइम में पुश अप जरूर होते हैं बहुत बढ़िया, थोड़ा रेस्ट ले लो, नेक्स्ट एक्सरसाइज के लिए टावल अरेंज कर लो जल्दी से बैक एक्स्टेंशन, चलो करते हैं बोडी फ्लोर पर और स्पाइन सीथी, बिगनर हो तो टावल के बिना कर लो, बिल्कुल ऐसे इस एक्सरसाइज से बैक के मसल्स प्रॉपर स्ट्रेच और कॉंट्राक्ट होते हैं बहुत ही अच्छी एक्सरसाइज है, एक तरह से पुल अप्स का ही माइल्डर वर्जन है जैसे ही हातों को बैक लेके जाओ, ब्रीद इन करो और आगे लेके जाते ही ब्रीद आउट, ब्रीद इन, ब्रीद आउट, प्रॉपर ब्रीदिंग टेखनीक से बहुत अच्छे रिजल्ट्स आते हैं बहुत सही, अब 10 सेकेंड रेस्ट, एक लंबी सांस लो और नेक्स डाइमंड पुश अप्स के लिए रेडी हो जाओ चलो करवे, बस रुकना नहीं है, अगर बिगनर हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं, स्क्रीन पर इजी वर्जन आ रहा है, वो कर लो हाथ बिलकुल ऐसे डाइमंड शेप बनेगी, बॉडी सीधी, हिप्स थोड़े से उपर, वही पुश अप्स वाला रेंज ओप मोशन, पूरी टेंशन ट्राइसेप्स पे आएगी आम्स का 66% ट्राइसेप्स होता है, इस एक्सरसाइज से बनेंगे आपके आम्स, बस करते रहना है वेल डन, 10 सेकिंड्स का रेस्ट ले लो, पानी पीना है तो पीलो, नेक्स्ट रेडी हो जाओ स्कॉट्स के लिए ज्यादा तर लोग लोवर बॉड़ी को इग्नोर कर देते हैं, लेकिन हम ऐसा नहीं करेंगे, इसलिए स्कॉट्स बिल्कुल जैसे चेयर पर बैठते हैं, वही रेंज और पोशन है स्कॉट्स का हिप्स बैक, नीज को जादा आगे ना लेके जाते हुए, जितना हो सके नीचे जाओ स्कॉट्स करने से मेल्स में नैच्टरल ही टेस्टेस्टराण बूस्ट होता है, जिससे मसल बिल्डिंगों या फैट लॉस तोनों में ही बहुत हेल्प होती है गुट, बस करते रहना है, अल्मोस्ट डन, गुट, 10 सेकिंड्स रेस्ट, रेडी हो जाओ, नेक्स्ट एक्सरसाइज काफ रीजिस के लिए चलो करते हैं, बॉडी का बैलेंस बना कर, चाहे तो आम्स को स्ट्रेच कर लो, बस एडी को उठाना है, फिर नीचे, फिर उपर, पूरा प्रेशर काफ्स पे आएगा गुट, बस करते रहना है, बस 15 सेकिंड और पूरा फोकस उसी मसल ग्रोप पे ग्रेट जॉब, 10 सेकिंड रेस्ट, डी ब्रीट करो, इसके बाद करेंगे कोर बॉडी को ट्रेन क्रंचेज, कम आउन, अगर थोड़ी मुश्किल आ रही है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, स्लोली बिग्नर वर्जिन कर लो लेकिन रुपना नहीं है, रुप गए तो वर्काउट का मज़ा नहीं आएगा लेक्स को स्ट्रेट रखते हुए पहले उपर, फिर स्लोली डाउन, लेक्स उपर गई तो ब्रीद आउट, लेक्स नीचे तो ब्रीद है इसी से ही तो आपके टमी के मसल स्ट्रॉंग होंगे, और फिर इसी से ही तो आपके आप्स वाले वो कट्स आएंगे जितना हो सके अपना बेस्ट करो, पूरा मसल माइन कनेक्शन बनाते हुए बहुत सही, अब 10 सेकिंड रेस्ट, अब नेक्स करेंगे रणिंग प्लांक, रेडी हो जाओ चलो करते हैं अगर आप बिगनर हैं तो नॉर्मल प्लांक कर लो, बस बॉड़ी एक स्ट्रेट लाइन में, हिप्स थोड़े से उपर, आपको खुदी ही कोर मसल्स में टेंशन महसूस होगी, बस वही सही पूजीशन है होल्ड करके रखना हैं बस, और कुछ नहीं करना पंद्रह सेगेंड और बहुत अच्छा, अब रेस्ट एक डीप ब्रेथ ले लो, फाइनल एक्सरसाइज है, अब ने रुकना, बर्पीज चलो करते हैं बर्पीज एक तरह से हाई इंटेंसिटी काडियो है, बिगनर हो तो कोई प्राब्लम नहीं, माइल्डर वर्जन कर लो पहले हमने अपर बॉड़ी ट्रेन की, फिर लोवर बॉड़ी, देन कोर, अब फाइनली काडियो पर्फेक्ट है मसल टोनिंग और फैट लॉस के लिए पांच मिनट में ही पूरी बॉड़ी में ब्लड सर्कुलेशन इंक्रीज हो जाता है इस वर्काउट का जो सैटिस्फेक्शन है वो आपको नेट्फिक्स पे नहीं मिल पाएगा दिन की अगर ऐसी शुरुवात हो जाए तो फिर पूरा दिन एनर्जेटिक फील करोगे चलो फिर कल मिलते हैं इसी टाइम सो दोस्तों आया ना मज़ा जिम नहीं जा सकते तो ये एक बहुत ही बढ़िया वर्काउट है मैंने में इस विवेक ए थैंक ये सो मुच पर वचिंग